नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल cryptowithsb में। मैं आपका दोस्त sushant bakshi आपको नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। उम्मीद करता हूं कि वर्ष 2023 आपकी जीवन में, आपके परिवार की जीवन में ढेर सारी खुशियां लेके आए, आपकी सारी मनोकामनाएं, सारी उम्मीदें इस साल में पूरी हों। आपका जो पूरा परिवार है, आपके साथी हैं, उनकी झोली इतनी खुशियों से भरे कि ये साल आपके लिए एक यादगार के रूप में जो है आप 2024 में जाते हुए दर्ज कर सको। दोस्तों, अपने वीडियो शुरू करने से पहले अपने कुछ दोस्तों को मैसेज देना चाहता हूं कि आपका विश्वास है या नहीं है मुझे नहीं पता, आप विश्वास कर रहे हो या नहीं कर रहे हो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आपने मेरी टाइमलाइन पे ही हगना है तो आप जैसा मूर्ख कोई नहीं है, क्योंकि मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और अगर आप कमेंट देखते होगे एक बार दोस्तों, अगर वीडियो देख रहे हो तो जरूर कमेंट करके ऐसे मेरे दोस्तों को मैसेज देना जिनको ये लगता है कि पाई जो है कुछ नहीं देगा। क्योंकि आप देखिए चंदन स्वैन ये लिख, लिख रहे हैं कि वेट करो भाई, डिपॉजिट्स एंड विड्रा ऑन होने दो, प्राइस point zero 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 seven dollar चलेगा, भाई कुछ तो बनेगा। और दूसरा मैसेज मेरा इनके साथ है कि ये कोई पीजी है, Pi big scam BTC black का भी भाई बिल्कुल हो सकता है, मैं इसमें मना नहीं करता, लेकिन आज की डेट में अगर आप देखोगे अलग अलग एक्सचेंजेस ने, जी हाँ अलग अलग एक्सचेंजेस ने सीओ मोटो जो है कॉल लेके पाई को लिस्ट करना शुरू किया है। That is a big thing. हजारों टोकन वो कर सकते थे, हजारों टोकन वो डेली करते हैं, और उसके बाद जो वैल्यू कमांड हो रही है वो देखो। और जैसे जिस एक्सचेंज का आकार है, जैसे जो सी एक्सचेंज है, जहां जैसे खरीदार और बेचने वाले हैं, उस एक्सचेंज में वैसे ही पाई की वैल्यू होगी, क्योंकि अभी ये रियल पाई जी आप जो आप माइन कर रहे हो वो नहीं है। लेकिन आपको एक बात समझ में आनी चाहिए कि ये पाई की जो वैल्यू है वो डिटरमाइन हो रही है कि क्या वैल्यू हो सकती है आने वाले समय में, तो उस पर आप नजर रखोगे, आपको काफी कुछ आ, सीखने को मिलेगा, समझने को मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा। लेकिन मैं किसी को एक्सचेंज पे जाके पाई खरीदने की सजेशन नहीं दूंगा, मैं सिर्फ यही मैसेज दे रहा हूं, पाई माइन करो, मेरी किसी को भी जो है इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं है। मैंने एक बार और बोली थी कि तीन साल का समय है, सभी ने क्रिप्टो लॉ की है, आपके जो भी कॉइन्स हैं इनमें से कुछ चंद एक इक्के दुक्के लोग हैं जिन्होंने नहीं किए होंगे, बाकी सब ने किए हैं। जिन्होंने नहीं किए वो स्कैम के लिए नहीं किए, उनका पर्पस था हम जल्दी इसको बेच के नौ दो ग्यारह हो जाए, उनका यही पर्पस था। बाकी पाई कोर टीम ने भी कहा है, Pi is enclosed mainnet with no external connectivity permitted, Pi network is not affiliated with and has not authorized any exchange listing. Such listing may not operate on real Pi. Participation may result in loss. Trust on official Pi channels. और बिल्कुल ठीक है, इस यही बात मैंने कल आपको वीडियो में समझाने की कोशिश भी की थी। लेकिन आप देखिए कि Pi Network आईओयू, अब आपने देखा होगा ये एक सेंटेंस आपको काफी जगह पे मिला। What is IOU?
ये स्क्रीन पे आप एक देखिए, ये मैं आपको थोड़ा सा समझा भी देता हूं what is the meaning of IOU. IOU means IOU कि मेरा आप पे क्या है, उधार है। The IOU stands for IOU and refers to an informal document. अब इसमें क्या है, जैसे आपके प्रॉमिसरी नोट होते हैं, जैसे हुंडी होती है जिसपे आप लिखते हो, वो का लीगल डॉक्यूमेंट बन जाता है। आईओयू कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं होता, ये अलग अलग शेप में हो सकता है। कागज, कोरे कागज पे आप लिख के देख सकते हो, किसी को वर्बली बोल सकते हो कि भैया मैंने तेरे से ये लिया या मेरा, मैंने तेरा इतना उधार देना है। यही बात आपको आगे समझाई जाएगी। The debt usually involves a monetary value, कि इसकी कुछ वैल्यू होती है, but can not be related to other goods such as physical products और प्रॉपर्टीज। एंड जैसे आप सभी को पता है कि पाई जो है ये डिजिटल एसेट है, तो इसलिए क्या है, इस पे अपनी ट्रेडिंग चल रही है। IU can be simple as a piece of paper और इवन ए वर्बल डीड, जैसे मैंने अभी आपको बताया, between members of the same family, कि एक फैमिली में भी मेंबर्स हो सकते हैं। In some cases businesses may also use IOU as method for informally recording how much they owe to other another company और टू their employee for example. तो ये एक सिंपल सा मीनिंग हो, हो गया आईओयू का। लेकिन इससे बड़ी चीजें समझ में ये आती हैं कि जो एक्सचेंजेस हैं वो क्यों आगे बढ़ रही हैं, क्यों आ रही हैं, क्योंकि उनको पाई कम्युनिटी के बारे में पता है। दूसरी चीज अब आपको समझने वाली होगी, मेरे काफी दोस्त समय समय पे एक ही सवाल कहते हैं कि सर इसकी सप्लाई इतनी है, सप्लाई इतनी है, सप्लाई इतनी है। दोस्तों आप अपने वॉलेट में देखिए, अगर आपके पास कॉइन आ चुके हैं, कितने कॉइन है आपके पास। माइन किए हुए मत देखिए कि आपने इतने माइनिंग आपके पास है, आपके पास खुद के माइन किए हुए कितने हैं। सात हजार की फिगर मत देखिए, दस हजार की, बीस हजार, पचास हजार, जो भी आपके पास ऊपर फिगर है उसको इग्नोर कीजिए, आपके खुद के देखिए, वो कुछ हजारों में होंगे या कईयों के तो सौ में होंगे। अगर कल को कोर टीम, और एक चीज यहां पे आपको और समझा देता हूं, जब आप कुछ भी जीवन में डिसीजन लेते हो, शादी करते हो, शादी के बाद प्लानिंग करते हो बच्चे को जन्म देने की, कईयों का एक होता है, कईयों के दो होते हैं, कईयों के चार होते हैं, as per their capacity and needs, जैसे भी उनकी जरूरत है या जो भी उनकी प्लानिंग है। ऐसा तो नहीं है बच्चे को जन्म देने के बाद आप क्या कर देते हो, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पीछे हट जाते हो, साल दो साल तीन साल पांच साल उसकी परवरिश करते हो, उसके बाद कहते हो उसको छोड़ दो। अगर कोर टीम इस पे लगी हुई है, तीन चार साल उन्होंने दिए हैं, तो कुछ तो होगा उनके दिल में, दिमाग में, और सारे ही सिक्के थोड़ी अभी खोल देंगे। मैं बार बार जब से आप मेरे साथ जुड़े हो एक ही बात कहता हूं, किसी भी चीज को चलने में, करने में, बनाने में टाइम लगता है, टाइम आपको देना पड़ेगा। टाइम नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते। अपनी जिंदगी को बनाने में आज आप जितने भी साल के हो, यहां तक पहुंचे हो, जो भी रोजगार कर रहे हो, आपने टाइम दिया, टाइम दिया, टाइम दिया। अगर आप टाइम दोगे तो आपको जरूर फायदा मिलेगा। अब कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, क्या होगा, वो सेकेंडरी है।
लेकिन आपको अगर विश्वास किया तो आप बहुत दूर तक पहुंच सकते हो। अब पाई पहुंचे ना पहुंचे ये अभी मैं नहीं बोल सकता, कुछ नहीं कह सकता, सिर्फ इतना मैसेज दे सकता हूं, इतना कन्वे कर सकता हूं, माइनिंग करते रहो, माइनिंग करते रहो, माइनिंग करते रहो। एक ही मैसेज दे सकता हूं, मिलेगा तो बहुत अच्छा, नहीं मिलेगा तो कुछ आपका कुछ नहीं जाएगा। इन्वेस्टमेंट मेरी स्ट्रिक्टली कोई एडवाइस नहीं है, क्योंकि कल मेरे किसी दोस्त ने लिखा था कि आप जो है फेक स्कैम कॉइन को प्रमोट कर रहे हो। दोस्तों एक डॉलर पे चीज लेके ए पर्सन ने खरीदी, बी ने बेची दस पे, दस पे खरीदी, बीस पे बेची, किसी ने तो साढ़े तीन सौ डॉलर की भी बेची होगी। पहली चीज यही आपके साथ बिटकॉइन में हुआ, यही इथीरियम में हुआ, यही सारी क्रिप्टोज में हुआ। किसी ने खरीदा, किसी ने बेचा। अब जरूरी नहीं है कि वो सारे वेल्स ही बेचने वाले, वो मेरे कई समझदार दोस्त भी हैं, मेरे भाई भी हैं, जिन्होंने टॉप पे बेचा और वो आराम से बैठे हुए हैं। आप में से ही किसी ने क्रिप्टो से खूब पैसा भी बनाया होगा, इनफैक्ट मैंने भी जरूर कमाया है। तो अगर मैं ये बात बोलता रहूं कि हम लुट गए, हम लुट गए, हम लुट गए, तो इसमें तो कोई मतलब अपना दर्द किसको दिखाएंगे। तो आपको क्या करना चाहिए, और मैं इसीलिए बार बार बोलता था कि पैसा उतना लगाओ जितना आप क्या कर सकते हो, खोने की ताकत रखते हो। अब Pi is in enclosed mainnet, Pi network is not affiliated with and has not authorized any exchange listing, more details. अब आगे इन्होंने बताया Pi network is aware of reports that several unauthorized third party exchanges and potential unknown third parties are seeking to list Pi tokens or tokens purporting to be Pi or some purported derivatives of Pi। तो इसलिए इनको जो IOU है इनको आप डेरिवेटिव्स कह सकते हो, without the consent authority or involvement of Pi network. तो आगे इन्होंने बताया it is uh, in the enclosed network and is not approved by Pi Network for listing on any exchanges or for trading, and Pi Network was not involved with any of these purported posting or listing. तो इसलिए इन्होंने बोला कि आपको अगर कल को कोई नुकसान होता है तो उसमें पाई की जिम्मेवारी नहीं है। उन्होंने अपनी तरफ से डिस्क्लेमर दे दिया है, इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि आपको नहीं करना चाहिए। आगे इन्होंने बताया in the interim it is important to reiterate that the transaction of Pi through an exchange is explicitly prohibited during the enclosed main period and doing so would be violation of Pi policies. आपका अकाउंट बैन हो सकता है, आपका अकाउंट बंद हो सकता है, लेकिन जिसने बेचना है उसको क्या बोलें, उसने तो बेचना ही बेचना है। कल एक सज्जन ने लिखा था कि मैं अपना पाई का अकाउंट बेचना चाहता हूँ, उसमें पाँच हज़ार पाई है, कोई खरीदना चाहता है मेरे साथ जो है वो कंटेक्ट करो। कमेंट उसका रिमूव हो गया, डिलीट हो गया। आ, लेकिन एक चीज़ मुझे समझ नहीं आती कि लोग इतने इम्पेशेंट होते क्यों हैं, क्यों लगे हुए हैं। कई बोल रहे हैं मेरे से खरीद लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो। कई जो है एक्सचेंजेस का रेट देख के वो कहते हैं कि ठीक है मैं आप दस डॉलर पे बेच देता हूँ, बीस डॉलर पे बेच देता हूँ। तो मैं दोस्तों आप सभी को एडवाइस करता हूँ, फाइनेंशियली अभी कोई भी पैसा पाई को खरीदने के लिए मत दो, कल को क्या होगा कोई पता नहीं। सिर्फ फ्री में माइनिंग करके रखो, जिनके लॉक हैं वो वेट करो और आने वाले समय में जरूर जो है ऐसा लग रहा है कि काफ़ी अच्छा जो है हो सकता है, जिस हिसाब से अब की पाई की जो है वैल्यू अनलॉक होनी शुरू हुई है या पाई की वैल्यू डिटरमिन होनी शुरू हुई है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि कल को इतने बड़ा डंप आए कि मैं और आप जो है अपनी हार्ड अर्न मनी अगर हम ट्रेडिंग में जाते हैं इन एक्सचेंजेस पे तो गवा दें। अब एक चीज़ और आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, आप एक बार स्क्रीन पे देखिए, looking towards 2023 Pi core team इस पे क्या ऐड कर रही है। अब पाई कोर टीम का कहना है कि 2022 में नेटवर्क ने काफ़ी कुछ देखा, केवाईसी हुआ आ, की शुरुआत हुई, मेन नेट माइग्रेशन हुई, एक जो इकोसिस्टम को बिल्ड करने में पहला फाउंडेशन का काम था वो हमने शुरू किया। कहते हैं हमने काफ़ी कुछ किया है। Pi long term vision and focus on step by step building of substances and utilities. Pi network is not only able to stand firm amongst the noises of the industry large and this is what I am saying कि जितना शोर हुआ स्कैम है स्कैम है स्कैम है, इस सब के बीच में पाई जो है वो आगे बढ़ता गया और आज तकरीबन चार मिलियन, साढ़े तीन चार मिलियन पाइनियर्स जुड़े हुए हैं, जिसमें से मुझे लग रहा है कि ज़्यादा नहीं है तो एक डेढ़ मिलियन पाइनियर्स एक्टिव माइनिंग भी कर रहे हैं, ये भी चीज़ है। But also has been making steady progress and grow towards its goal guided by its vision to build the world most equally inclusive peer-to-peer P2P ecosystem and online experience fueled by Pi, the world, world's most widely used cryptocurrency. फिर कहते हैं कि we are so excited for what is come in 2023, another year of building towards our shared goal of reaching the next period of main net. तो इस साल में ये बता रहे हैं कि मेन नेट का सेकंड फेज भी स्टार्ट हो जाएगा। The effort does not just rest on any small group but on all the pioneers together. यही चीज मैं आपको बोल रहा हूं कि ये एक ग्रुप का या कोर टीम का काम नहीं है, ये हम सभी के कलेक्टिव एफर्ट है कि पाई कहां पे जाके कल रुकेगा, पाई कहां पे होगा, क्या होगा। तो ये मेरी आपकी हम सभी की जिम्मेवारी है। जैसे बच्चे को जन्म दे के उसको पालने की जिम्मेवारी हमारी है। आपने देखा होगा किसी स्ट्रेंजर को देते हो वो रोना शुरू कर देता है, मम्मा मम्मा पापा पापा चिल्लाना शुरू कर देता है। जैसे आपके हाथों में आता है चुप कर जाता है। क्यों? क्योंकि वो आपके पास आके आपके हाथों में आके सिक्योर फील करता है, जब तक कि उसको ये समझ में ना आए कि जो सामने वाला है वो भी मेरा उतना ही हितैषी है जितने मेरे माँ बाप हितैषी हैं। तो उसी तरह से अगर आप पाई के हितैषी हो, पाई को आगे बढ़ने देना चाहते हो, फ्लरिश होने देना चाहते हो, तो जो स्पेकुलेशंस है उनसे आपको दूर रहना चाहिए। जो स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शंस हो रही है उससे दूर रहना चाहिए। आपको ये लालच नहीं करना चाहिए कि आज इतने का मिल रहा है मुझे ये खरीद लेना चाहिए। इसीलिए आपने देखा होगा अलग अलग एक्सचेंजेस पे प्राइस डिफरेंस है। छोटी एक्सचेंज में शायद एक डॉलर, दो डॉलर, पाँच डॉलर पे ये लिस्ट हो गए, दस डॉलर तक ही पहुंचे, या कुछ सेंटों में लिस्ट हो गए एक दो डॉलर तक ही पहुंचे। जो उससे थोड़ी बड़ी एक्सचेंज है उस पर ज़्यादा है, जो उससे बड़ी एक्सचेंज है उस पर ज़्यादा है। जिनको तो सट्टा और सटोर खेलना है, जिनको जुआ खेलना है, वो क्या करेंगे, अपने हिसाब से खरीदेंगे बेचेंगे। और जिनको आ, आगे वैल्यू क्रिएट करनी है, आगे देखना है कि हमें क्या फ्यूचर में मिलेगा, वो क्या करेंगे, इसको माइन करेंगे, माइन करेंगे, माइन करेंगे। और इसलिए वीडियो खत्म करने से पहले एक बार आपको बोल देता हूं, मेरे वह दोस्त जिन्होंने मेरा वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देखा होगा, हर वीडियो, वो कभी आज कोई गलती नहीं करेंगे, और जिन्होंने नहीं देखा होगा वो गलती जरूर करते ही रहेंगे। आगे भी इसी तरह से आपके साथ जैसे जैसे जो भी अपडेट होगा वो जरूर शेयर करूंगा। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ एक ही था कि मेरे दोस्त जो कल बोल रहे थे कि मैं फेक पाई को प्रमोट कर रहा हूं, मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा। इनफैक्ट कल के वीडियो में भी मैंने यही बात बोली थी कि आपको माइंड करते रहना चाहिए, अपने दोस्तों को परसुएट करना चाहिए, माइंड करे और किसी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से बच के रहना चाहिए, इससे पहले कि आपको कोई बड़ा नुकसान हो जाए। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं खत्म करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको जरूर जो है इस वीडियो से कुछ ना कुछ फायदा मिलेगा। अब नेक्स्ट वीडियो एक मैं लाऊंगा, वीडियो लंबा हो जाता है इसलिए मैं इसको यहाँ पे खत्म कर रहा हूँ। जो नेक्स्ट वीडियो उसमें जरूरी आपको बताने की कोशिश करूंगा। मेरे वह दोस्त जिनका अभी तक कॉइन नहीं आई, जिनका केवाईसी का प्रोसेस किसी वजह से अटका हुआ है, या जिनका वॉलेट रीसेट जिन्होंने किया है, या जिनका लॉगिन नहीं हो रहा, या जिनका पासवर्ड भूल गया है, उनको जरूर एक बार डिस्कस करूंगा टॉपिक पे कि उनको क्या-क्या करना चाहिए। अगर आपका भी कोई सवाल है तो एक बार कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अगर आपका सवाल भी इंटरेस्टिंग हुआ तो उस पर भी जो है मैं रिप्लाई देने की कोशिश जरूर करूंगा। अगर आपका पाई से रिलेटेड कुछ भी इंटरेस्टेड क्वेश्चन जो कम्युनिटी के लिए, जो मेरे फॉलोअर के लिए जो है इंपॉर्टेंट होगा। इसी के साथ दोस्तों क्रिप्टो विद एसबी हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट है, आप फॉलो कर सकते हो, मर्जी है आपकी। वीडियो करता हूं खत्म। एक बार फिर से आप सभी को, आपके सभी परिवार वालों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद।